ये video science class ten chapter twelve का पार्ट 16 है और यह हम लोग पढ़ने वाले हैं heating effect of electric current. Electric current के कारण हीटिंग इफेक्ट। तो मैंने आपको पहले भी इसके बारे में बताया है कि किस प्रकार से जब करंट का प्रवाह होता है तो वहाँ पर हीटिंग इफेक्ट आता है। इसके पहले कुछ और बातें बताई गई है जो कि उतने काम की नहीं है और मैंने पहले भी आपको बता दिया है। जैसे आप देख सकते हैं, we know that battery और a cell is a source of electrical energy, ये मैंने आपको बता दिया है। The chemical reaction within the cell generates the potential difference between its two terminals that sets the electron in motion to flow the current through a resistor or a system of resistor connected to the battery. तो ये हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया है। ये कोई सेल है, उसमें केमिकल रिएक्शन होगा जिससे उसके टर्मिनल्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस बनेंगे और जिसके कारण मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होगा और यही मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन कोई रेजिस्टर या सिस्टम ऑफ रेजिस्टर्स से होके जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ये जो करंट है इसके कारण वह सिस्टम काम भी करेगा और साथ ही साथ बहुत सारा एनर्जी उसका हीट के रूप में वेस्ट भी हो जाता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है the source has keep expending its energy, where does this energy go. Source से तो लगातार एनर्जी निकल रहा होता है, तो यह एनर्जी जाता कहाँ है? तो पहला भाग तो इसका उसको फंक्शन कराने में जाता है और कुछ भाग क्या होता है, हीट के रूप में वेस्ट हो जाता है। A part of the source energy is maintained maintaining the current may be consumed into useful work, मतलब कि उसको यूजफुल वर्क को कराने में, जैसे कि like rotating the blades of an electric fan. Electric fan को चलाना है आपको मान लीजिए, तो आप उस करंट का यूज़ करते हैं, उसकी एनर्जी का यूज़ करते हैं, लेकिन बहुत सारा एनर्जी क्या होता है, हीट के रूप में वेस्ट भी जाता है। Rest of the source energy may be expended in heat to raise the temperature of gadget. तो आखिर ये हीट होता क्यों है, यही हम लोगों को पढ़ना है और यही है heating effect of electric current. तो ये मैंने आपको पहले भी बड़ा अच्छा से बताया है। We often observe this in our everyday life. For example, an electric fan becomes warm if used continuously for longer time. तो एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, यहाँ दिया गया है कि यदि आप लगातार फैन को यूज करेंगे तो वो गर्म हो जाता है। On the other hand, if, if the electric circuit is, uh, purely resistive, that is configuration of resistors only connected to the battery, the source energy continuously get dissipated entirely in the form of heat. तो जैसे बैटरी में आप सिर्फ तार जोड़ देंगे तो आप देखेंगे कि ये जो, जो भी एनर्जी है वह हीट के रूप में खत्म हो जाएगा और आपका तार क्या हो जाएगा, बहुत गर्म हो जाएगा। और इसका सबसे अच्छा अच्छा उदाहरण आप आयरन देख सकते हैं, घर में हीटर देख सकते हैं, गीजर देख सकते हैं, वह भी किस रूप में काम करता है, heating effect of electric current, अ, के बेस पे ही काम करता है।
तो हम लोगों ने यह देख लिया है कि किस प्रकार से यह हीटिंग इफेक्ट पैदा होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन निकाला जा रहा है। Consider a current I flowing through a resistor. आपको ये कंसीडर करना है कि कोई I current है जो कि एक रेजिस्टर से फ्लो हो रहा है, जिसका रेजिस्टेंस क्या है आर, और उनके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस क्या है वी। और यहाँ पर आपको देखना है कि टाइम टी तक आपने इस करंट को फ्लो कराया है और इससे क्यू चार्ज फ्लो होता है। The work done, तो यहाँ से आप देख सकते हैं the work done in moving the charge Q through the potential difference V is equal to V Q. तो यहाँ पर वर्क डन निकाला गया है और वर्क डन किसके बराबर है, वी क्यू के बराबर। तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ लिया है। शुरू में हम लोगों ने यह देखा था कि चार फॉर्मूला हम लोग को याद करना है, तो एक फॉर्मूला यह भी था V is equal to W by Q. याद करिए पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा था, work done per unit charge, per unit charge को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लाने में पॉजिटिव चार्ज को जो वर्क डन हुआ था उसे हम लोग क्या बोल रहे थे, पोटेंशियल डिफरेंस बोल रहे थे। तो आप देख सकते हैं यहाँ वर्क डन निकाल सकते हैं, तो यहाँ क्या हो गया, वी वी क्यू हो गया। और यहाँ आप देख सकते हैं therefore source must supply energy equal to V Q in time T. इसका मतलब है source V Q energy pass करा रहा है कितना टाइम में, टी टाइम में। यहाँ पर मेंशन भी किया हुआ है टाइम टी को। हेंस the power, यदि आप पावर का परिभाषा जानते हैं तो वर्क डन बाय टाइम यह आपने पढ़ा है, work done per unit time ये पावर का परिभाषा है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं P is equal to V Q by T, इस प्रकार से लिख सकते हैं। एक और परिभा-, अच्छा अब यहाँ से वो जो चार परिभाषा है, सॉरी चार फॉर्मूला उसका हम लोग उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि I is equal to Q by T हम लोगों ने देखा है। तो यहाँ Q by T के जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, I लिख सकते हैं। तो यहाँ भी देखेंगे P is equal to V Q by T है, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, I, तो V into I लिख सकते हैं। P बराबर क्या हो गया, वी आई हो गया। और इस फॉर्मूला को और भी अलग-अलग रूप से आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि P is equal to क्या हो गया, वी आई हो गया। तो I बराबर क्या होता है आपका, V बटा R होता है। V बराबर I R formula से I बराबर क्या हो जाएगा, V बटा R हो जाएगा। तो यहाँ आप लिख सकते हैं P is equal to V और I के जगह क्या लिख सकते हैं, V बटा R। तो ये हो सकता है P is equal to V square बटा R, इस प्रकार से भी फॉर्मूला बन सकता है। तो बहुत प्रकार से आप फॉर्मूला को यहाँ चेंज कर करके बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं, और the energy supply to the circuit by a source in the time t is P into T. इस प्रकार से आप देख सकते हैं P into T is equal to क्या हो गया आपका, वी क्यू, इस प्रकार से भी बनाया जा सकता है। तो आप देखेंगे यहाँ पर P is equal to क्या हो गया, वी आई हो गया। यदि यहाँ T से गुना करेंगे तो यहाँ भी T से गुना करेंगे तो P into T, T समय तक यदि यह पावर यूज हुआ है तो क्या हो गया, वी आई टी।
और the energy supply to the circuit by the source in time T, T time तक यहाँ पर जब एनर्जी सप्लाई किया गया तो हम लोग P इंटू टी गुना करेंगे तो वी आई टी हो जाएगा। तो यही क्या हो गया, V I T. What happens to the energy expended by the source? This energy gets dissipated in the resistor as heat. Thus, for a steady current I, the amount of heat H produced in time T is H बराबर वी आई टी. तो यही जो है सो हीट के रूप में परिवर्तित हुआ, तो हम लोग क्या बोलेंगे, H is equal to V I T. यहाँ से आपका एक नया फॉर्मूला हो गया। इस प्रकार से फॉर्मूला को आपको पढ़ते जाना है। तो यहाँ देख सकते हैं बहुत सारे फॉर्मूला हम लोगों के पास हो गए। सबसे पहले क्या था, I is equal to Q by T हो गया, V बराबर क्या हो गया, W by Q हो गया, V बराबर क्या हो गया, I R हो गया। यहाँ से P बराबर आपका क्या हो गया, वी आई हो गया। इसके बाद आप कर सकते हैं H बराबर क्या हो गया, वी आई टी हो गया। और भी इससे फॉर्मूला हम लोग बना सकते हैं। अब यहाँ से आप देख सकते हैं H is equal to क्या हो गया, वी आई टी, और V बराबर क्या होता है, I R. तो H बराबर हम लोग क्या लिख सकते हैं, I R into I T. तो ये हो जाएगा आई स्क्वायर आर टी। तो ये भी हो सकता है H is equal to क्या हो सकता है, आई स्क्वायर आर टी, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसे हम लोग क्या बोलते हैं, this is known as Joule's law of heating. इसे हम लोग क्या बोलते हैं, जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न होता है जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए हम लोग इसको देख लेते हैं। H is equal to क्या हो गया, आई स्क्वायर आर टी। यही हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट है। This is known as Joule's law of heating. इसे हम लोग क्या बोलते हैं, Joule's law of heating. The law implies that heat produced in a resistor is, जो हीट किसी रेजिस्टर में हीट प्रोड्यूस होता है वह आप देख सकते हैं, इसी को समझाकर यहां पर लिखा हुआ है अलग-अलग पॉइंट्स में। पहला, directly proportion to the square of current, तो H is equal to I square R T है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ H को डायरेक्टली प्रोपोर्शन आई स्क्वायर मतलब करंट का स्क्वायर का डायरेक्टली प्रोपोर्शन भी बताया जा सकता है फॉर अ गिवन रेजिस्टेंस। यहाँ पर रेजिस्टेंस क्या होना चाहिए, वही होना चाहिए, इसका मतलब ये कांस्टेंट होना चाहिए। दूसरा, direct, directly proportion to the resistance for a given current. दूसरा क्या हो गया, H डायरेक्टली प्रोपोर्शन क्या हो गया, R, उस करंट के लिए कोई खास करंट मतलब ये कांस्टेंट होना चाहिए। Directly proportion to the time for which the current flows through the resistor in particular situation. तो H डायरेक्टली प्रोपोर्शन क्या हो गया, T भी हो गया। तो यही है आपका जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप इसको याद कर सकते हैं। और ये तीनों बातें आपको यहाँ पर लिखनी पड़ेगी। When an electrical, uh, when an electric appliance is connected to a known voltage source, when an electric appliance is connected to a known voltage source, equation, यही इक्वेशन जो है is used after calculating the current through it using relation I is equal to V by R. क्योंकि हम लोगों ने I के जगह क्या रख देना है, V बटा R रख देना है। इस प्रकार से आप आसानी से यदि फॉर्मूला याद है तो बहुत सारे प्रश्नों को बना सकते हैं।
यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं जिन्हें हम जब पावर पढ़ लेंगे तो उसके बाद सॉल्व करेंगे। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।